छः हज़ार रुपये लेकर हमने ट्रेडिंग स्टार्ट किया। हमारी इस ट्रेडिंग जर्नी पे कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है, कौन से दिन मेरे को लॉस होता है, मेरे ट्रेडों के पीछे क्या लॉजिक रहता है, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। एंड इस छः हज़ार रुपये को मैं जो है छः लाख तक लेके जाने वाला हूँ। एंड ये हमारा इस ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है सिक्सटी। सो आज के दिन हम लोगों ने कैसे क्या प्रॉफिट किया, लॉस किया, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। बट उससे पहले आपसे भाई से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार अपने ओर से एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। एंड कोई भी भाई अगर चैनल पर नए हो, आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी, ट्रेडिंग सीरीज पसंद आ रहा है, देन आप लोग चाहो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वैसे ये टोटली आपका पर्सनल चॉइस है। तो आज है दोस्तों 30 जनवरी। तो आज के दिन हमने ट्रेड किया पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये लेके। ये पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये बना। लास्ट डे हमने एक छोटा सा प्रॉफिट किया था। वैसे मैं स्टार्ट किया था छः हज़ार लेके, लेकिन लॉस प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट होते होते थोड़ा सा मैं लॉस में आ गया था। एंड लास्ट डे मेरा थ्री हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद मेरा कैपिटल जो बना था वो है पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। तो यही पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये लेके आज हम लोग ट्रेड जो है करने वाले हैं। तो आज मैंने जैसे ही मार्केट खोला, मार्केट खोलने के बाद देखा कि लास्ट डे मार्केट जो क्लोज दिया था वो दिया था एक अच्छा रेजिस्टेंस पे। रेजिस्टेंस कैसे है, अगर हम लोग वन आवर के टाइम फ्रेम पे देखेंगे, वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर आप लोग नोटिस करोगे तो मार्केट देखो एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, दूसरी बार लिया, तीसरी बार लिया, चौथी बार लिया, पांचवें बार लिया और ये है सिक्स्थ टाइम। तो इस सिक्स्थ टाइम पे मेरा व्यू था कि या, या तो यहाँ से ऊपर निकल जाएगा मार्केट या तो यहाँ से नीचे आएगा, दोनों में से कुछ एक तो मार्केट पे होने वाला है। ये मेरा क्लियर व्यू था। यहाँ से ऊपर जाता है देन हम लोग बुलिश रहेंगे, यहाँ से नीचे रहता है तो हम लोग बेरिश रहेंगे, ऐसा मेरा व्यू था। तो फिर क्या हुआ, इसके बाद मैंने आ, चलते फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे, तभी मैं आप लोगों को समझा पाऊंगा। आज मैंने वैसे टोटल तीन ट्रेड लिया था, तीन ट्रेड लिया था एंड दो ट्रेड मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट काटा था, का, काटा था। पहले का जो फर्स्ट दो ट्रेड था वो मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट काटा था एंड जो थर्ड ट्रेड है उसमें मुझे जो है प्रॉफिट मिला। कैसे मिला वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। मैं बेसिकली ट्रेड लेने के लिए पाँच मिनट का टाइम फ्रेम फॉलो करता हूँ, तो वही पाँच मिनट पे हम लोग आ चुके हैं। देखिए मार्केट ओपन होने के बाद आज क्या हुआ, यहाँ पे अगर आप लोग अच्छे से नोटिस करोगे तो मार्केट पहले दिखाया कि हम ऊपर जा रहे हैं, फिर मार्केट ऊपर गया नहीं, सीधा नीचे आ गया एंड यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट और गिरने लगा, ठीक है। लेकिन मूवमेंट बहुत ज़्यादा स्लो था। अगर बाइंग में इतना स्लो मूवमेंट में कुछ फ़ायदा नहीं होगा, थीटा डी के होगा और फालतू का आप लोगों का एसएल जाएगा बाइंग में, ऑप्शन बाइंग में ये चीज़ होता है। ओके, तो मैंने क्या किया, इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक जो है सपोर्ट टाइप बन सकता है यहाँ पे। इस सपोर्ट के ऊपर बेस करके मैंने जो है पहले एक ट्रेड लिया। ओके, मैंने ट्रेड क्या लिया, मैंने लिया था पुट साइड का। पुट साइड का कहाँ पे लिया था, जैसे ही अगर आप लोग नोटिस करोगे ये जो सपोर्ट है यहाँ से मार्केट एक बारी सपोर्ट लिया, दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, एक बारी सपोर्ट लिया, दो बारी, थर्ड टाइम, और ये है चौथा बार इस जगह से सपोर्ट लिया। तो इस ट्रेड लाइन पे मुझे थोड़ा सा भरोसा था। मार्केट हालांकि वेरिस था, तो इसी वजह से मेरा भी व्यू था पुट साइड पे ही, पुट साइड पे ट्रेड लेने का व्यू मेरा था। तो मैंने क्या किया, इस जगह पे जैसे अगर आप लोग नोटिस करोगे, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो एक कैंडल बना, सीधा इस लाइन को, इस सपोर्ट को जो है ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद थोड़ा सा ऊपर गया, ऊपर जाके इसी जगह पे वेट किया। वेट करने के बाद जैसे ये पॉज कैंडल इधर बना, मैंने पुट साइड पे एंट्री अपनी बना ली थी। इस जगह पे मैंने अपनी एंट्री बना ली थी पुट साइड के लिए। तो कैंडल थोड़ा सा नीचे आया, हालांकि ये नीचे तो थोड़ा सा आया था, लेकिन मुझे अपना प्रीमियम के ऊपर छः रुपये नहीं मिला था, तो इस वजह से मैंने बुक नहीं किया था। तीन चार रुपये प्रीमियम के ऊपर मिल रहा था, तो मैंने इसको बुक नहीं किया था। मैंने क्या किया था, मेरा एसएल था इस जगह पे, एसएल को मैंने ट्रेल करके कॉस्ट टू कॉस्ट कर दिया था। मेरा टारगेट, मेरा टारगेट जो रहता है वो है छः पॉइंट का। मतलब जो लोग मेरे पुराने व्यूअर्स हो आप सभी को पता होगा कि मैं जब भी कोई ट्रेड लेता हूँ, मतलब मेरा डेली का लिमिट रहता है कि डेली मैं 150 से ज़्यादा लॉस नहीं करूँगा, और प्रॉफिट होता है तो 300 से ज़्यादा मैं प्रॉफिट नहीं लूँगा। मैं नहीं लूँगा मीन्स कि अगर देता है मार्केट तो ठीक है, मतलब 300 प्रॉफिट एक बार हो जाए तो उसके बाद मैं और ट्रेड नहीं करूँगा, सिंपल सी बात है। ओके, ये मेरा टारगेट रहता है। तो मैंने ट्रेड लिया यहाँ पे पुट साइड का। पुट साइड में मेरे को प्रॉफिट मिल रहा था, तीन चार रुपये प्रीमियम के ऊपर मिल रहा था। एंड तुरंत क्या हुआ, एक ग्रीन कैंडल बन गया। और मैंने इस कैंडल में जैसे मुझे थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिख रहा था, मैंने अपना एसएल को जो है कॉस्ट टू कॉस्ट ला दिया था। कॉस्ट टू कॉस्ट लाने की वजह से ये ऊपर चला गया और मेरा एसएल हिट हो गया। तो इस फर्स्ट ट्रेड में मुझे कुछ नहीं मिला और मेरा जो है ट्रेड कॉस्ट टू कॉस्ट हो गया। ये था मेरा फर्स्ट ट्रेड आज का। ओके, सेकेंड ट्रेड पे मैंने क्या किया, सेकेंड ट्रेड पे देखा कि मार्केट इस जगह से थोड़ा सा बाइंग जो है, यहाँ पे बाइंग थोड़ा सा स्लो था, तो मेरा व्यू था कि यहाँ से अब सेलिंग पे आ सकता है। मेरा व्यू एकदम परफेक्ट था, कोई भी इसमें गड़बड़ी नहीं था। अगेन मैंने इस जगह पे एंट्री बनाया। एंट्री बनाने के बाद मार्केट थोड़ा सा नीचे तो आया, फिर मार्केट ऊपर गया। एंट्री बनाने के बाद मेरा जो एसएल था इसमें भी सेम किया, जैसे मुझे थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिखने लगा मैं कॉस्ट टू कॉस्ट आ गया था। अगर मैं सच बात बताऊँ तो यही, ये जो मैंने दो ट्रेड लिया ना कॉस्ट टू कॉस्ट वाला, ये ट्रेड्स अगर मैं इन the money में लेता तो डेफिनेटली मुझे छः पॉइंट क्या उससे ज़्यादा ही मिल जाता, दस बारह पॉइंट ईजी मुझे मिल जाता। लेकिन क्या सीन हुआ कि प्रीमियम के प्राइस थोड़ा हाई चल रहा था, तो मैं ना ही इन the money ले पा रहा था, छः मतलब पाँच हज़ार पाँच सौ में ना ही इन the money आ रहा था ना ही एट the money आ रहा था, दोनों का ही प्राइस थोड़ा ज़्यादा था। तो इस वजह से मुझे मजबूरी में आउट ऑफ द मनी लेना पड़ रहा था। और इसी आउट ऑफ द मनी के कारण क्या हुआ, अगेन यहाँ पे मैंने जो ट्रेड लिया ये ट्रेड मेरा नहीं चला, मतलब कि थोड़ा सा मुझे प्रॉफिट तो दिखाया, लेकिन मैंने अपना एसएल को जो है कॉस्ट टू कॉस्ट ला दिया था, जिस कारण से मेरा क्या हुआ कि वापस ये ग्रीन कैंडल में अपना एसएल हिट हो गया। SL means cost to cost ला दिया था, तो ना लॉस ना प्रॉफिट, दोनों सीन में ऐसा हुआ। फर्स्ट ट्रेड मेरा ऐसे गया, सेकंड ट्रेड मेरा ऐसे गया, no loss no profit. Okay, अब था थर्ड ट्रेड की बारी। तो थोड़ा सा मैंने सोच समझ के थर्ड ट्रेड लिया। थर्ड ट्रेड पे मुझे लगा था मार्केट यहाँ से जो सेलिंग आ रहा था, सेलिंग भी बहुत स्लो आ रहा था। सेलिंग में आप लोग देख सकते हो थोड़ा सा रेड रेड बना, फिर थोड़ा ग्रीन, फिर रेड, फिर ग्रीन, मतलब मार्केट बहुत स्लो जो है वर्क कर रहा था यहाँ पे इस जगह पे। तो मैंने इस जगह पे क्या किया, जैसे ही एक बड़ा रेड कैंडल दिखा, क्योंकि ये सपोर्ट नीचे वाला सपोर्ट के ऊपर था, तो यहाँ से एक अप मूव छोटा मोटा आने का चांसेस था। तो इसी कारण से मैंने क्या किया, जैसे ही ये रेड कैंडल बना, रेड कैंडल एंड होने के बाद इस जगह पे मैंने अपना एंट्री बनाया सी में। ये दोनों मैंने पी लिया था, इसमें भी व्यू था मेरा नीचे जाएगा जो कि गया नहीं, इसमें भी व्यू था मेरा नीचे जाएगा जो कि गया नहीं, दोनों मैंने पी लिया था। और मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया कि ऊपर का जो मेन सपोर्ट है, मेन जो रेजिस्टेंस है, सॉरी मेन रेजिस्टेंस के नीचे जब तक मार्केट रहेगा मैं बेरिश रहूँगा। या ये वाला जो सब रेजिस्टेंस है यहाँ से नीचे जब तक रहेगा तब तक मैं बेरिश रहूँगा, इसके ऊपर मैं बुलिश रहूँगा, मतलब पी पे नीचे पी पे ज़्यादा फोकस करूँगा, ऊपर सी पे ज़्यादा फोकस करूँगा। ये मेरा व्यू था। लेकिन इस जगह पे मुझे थोड़ा अपना व्यू जो है चेंज करना पड़ा। चेंज करने पे मैं थोड़ा सा मजबूर रहा। एंड ये जो रेड कैंडल बना, रेड कैंडल के नीचे मैंने तुरंत अपना एंट्री बनाया। इस जगह पे तुरंत से अपना एंट्री बनाया कि यहाँ से एक छोटा मोटा ग्रीन का संभावना था, क्योंकि यहाँ से सीधा लॉस तो पॉसिबल था नहीं, क्योंकि मार्केट आप लोग देख लो कितना स्लो था। यहाँ पे कैंडल्स में देखो, इसके आगे का जो कैंडल्स है इसमें देखो, वीक्स देखो, खाली मार्केट फुल कंफ्यूज था कि किधर जाना है। सेकेंड हाफ पे हालांकि मार्केट बहुत अच्छा मूव किया, अच्छा मूव्स दिया। और मेरा थर्ड ट्रेड जो मैं बता रहा था इस जगह पे मैंने लिया, इस कैंडल रेड कैंडल ख़त्म होते ही कॉल साइड में मैंने लिया था ये ट्रेड, और तुरंत मुझे एक ही कैंडल में अपना छः पॉइंट जो है मुझे मिल गया। छः नहीं आठ पॉइंट मुझे मिल रहा था, बट मैंने छः पे अपना एसएल जो है कर दिया था। सपोज़ मैंने थर्टी पे बाई किया तो थर्टी सिक्स पे मैंने अपना एसएल जो है लगा दिया था, उसके ऊपर चल रहा था जब, तो ताकि ऊपर का जो भी एक दो पॉइंट जो भी जा रहा है वो मुझे मिले ना मिले चलेगा, लेकिन मुझे अपना थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है वो मुझे चाहिए, मतलब छः पॉइंट अपना वो मुझे चाहिए। ये मेरा आज का व्यू था और ये मैंने आज जो टोटल ट्रेड्स लिए वो भी मैंने आप लोगों को बता दिए। अभी आप लोग कमेंट करके बताओ आप में से कौन से भाई ने कितना प्रॉफिट आज बनाया, क्योंकि आज सेकंड हाफ में मार्केट बहुत अच्छा खासा जो है बेरिश था एंड अच्छा खासा पैसा यहाँ पे बना है, इस मार्केट पे अच्छा खासा पैसा जो है बना है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ किस भाई ने कितना पैसा आज बनाया। और हाँ, एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं ट्रेड करने के लिए यूज़ करता हूँ एम स्टॉक। आप लोग सोच रहे हो कि भाई तुमने तो तीन ट्रेड कर लिया, टोटल तुमने तीन ट्रेड किया, लेकिन तुम्हारा प्रॉफिट है थ्री हंड्रेड, तो इसमें से तो डेढ़ सौ रुपये ब्रोकरेज में ही चल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, एम स्टॉक में ब्रोकरेज गाइस फ्री है, बिल्कुल फ्री है, ब्रोकरेज का कोई पैसा नहीं लगता। पर ट्रेड मुझे दो या तीन रुपये समथिंग चार्ज करना, चार्ज किया जाता है, वो ट्रांसफर सिक्योरिटी ऐसा कुछ लिखा रहता है, कंफर्म मुझे नहीं पता, बट दो या तीन रुपये ही पर ट्रेड मुझे लगता है। ब्रोकरेज इसमें फ्री है एम स्टॉक में।
तो इसी कारण से मैंने आज तीन ट्रेड लिया, लेकिन तीनों ट्रेड का जो डेढ़ सौ रुपये ब्रोकरेज होता है वैसा कुछ नहीं कटा मेरे से। जो मेरा थ्री हंड्रेड प्रॉफिट है थ्री हंड्रेड ही रहेगा, दो चार रुपये कटेगा, वो अलग बात है, दो चार रुपये ठीक है, वो एडजस्ट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोग भी अगर कोई भाई अगर ऐसे ब्रोकरेज से परेशान हो, ऐसे आप लोग दिन का तीन चार ट्रेड करते हो और आपका डेढ़ सौ दो सौ रुपये चल जाता है, तो डेफिनेटली फटाफट अभी के अभी जाओ और एमस्टॉक पे अकाउंट बनाओ। मैं खुद परेशान हो गया था, मेरा पहले ज़ीरोधा में था, मैं खुद परेशान हो गया था ब्रोकरेज से, तो इसी वजह से मैंने एमस्टॉक पे स्विच किया। बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, कोई भी प्रॉब्लम मुझे अभी तक नहीं फेस किया मैंने। और हाँ, एक चीज़ बता दूँ, जो भी भाई लोग एमस्टॉक पे अकाउंट बनाना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। एंड सबसे मेन चीज़, एमस्टॉक पे अकाउंट बनाते वक्त आप लोगों को हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा। हज़ार रुपये पे करने के बाद आप लाइफ टाइम ब्रोकरेज फ्री जो है इसका फ़ायदा उठा सकते हो। डेली का ऐसे दो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये देने से बेटर है कि एक बार हज़ार रुपये पे करो, बस लाइफ टाइम खुश रहो, बिना ब्रोकरेज का मज़ा उठाओ। बाकी आप लोगों को अच्छा देख लो, आप लोग अगर ब्रोकरेज से परेशान हो डेफिनेटली बना सकते हो, नीचे लिंक मिल जाएगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पर। ओके, तो आज का वीडियो बस इतना ही। बाकी आप लोग कमेंट करके बताओ कैसा गया आप लोगों का दिन। आगे मिलता हूँ फ्रेश न्यू वीडियो से, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।